सबसे पहले आप सभी को योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इक्कीस जून को हर साल International Yog Divas मनाया जाता है और ये साल योग दिवस का पांचवा संस्करण है। आइए आज के इस योग दिवस के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं। योग का जन्म भारत में हुआ। योग का मतलब है मन, शरीर और आत्मा का मिलन। International Yog Divas इक्कीस जून को मनाया जाता है। एक सौ सत्तर राष्ट्रों द्वारा International Yog Divas को समर्थन मिला है। भारत में योग सिखाने के लिए दो लाख इंस्ट्रक्टर हैं, जबकि ज़रूरत पाँच लाख इंस्ट्रक्टरों की है। लगभग तीन हज़ार भारतीय योग शिक्षक चाइना में योग की शिक्षा दे रहे हैं, जो कि ज़्यादातर हरिद्वार और ऋषिकेश से हैं। योग इंडस्ट्री विश्व भर में लगभग पचहत्तर बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है। आज इक्कीस जून दो हज़ार उन्नीस पूरे भारत में International Yog Divas के तौर पर मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अगुवाई में झारखंड रांची के प्रभात तारा मैदान में एक विशाल योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें लगभग तीस हज़ार लोगों ने भाग लिया। प्रधानमंत्री ने कहा, विश्व भर में योग दिवस में भाग लेने वाले सभी लोग सूर्य की पहली किरण का स्वागत अपने योग अभ्यास से करें। प्रधानमंत्री ने यह भी कहा, बीमारियां गरीब को और गरीब कर देती है, इसलिए हमें कोशिश करनी होगी कि हम योग को शहरों से गांवों और आदिवासियों तक ले जा सकें, क्योंकि योग सभी के लिए है और हम सब योग के लिए, और योग सभी क्षेत्र, सभी मान्यताओं से ऊपर है। योग प्राचीन और आधुनिक है, ये निरंतर और विकसित हो रहा है। सदियों से योग का सार एक ही है, स्वस्थ शरीर, स्थिर मन, आत्मा की पवित्रता। योग ज्ञान, काम और भक्ति का एक आदर्श मिश्रण प्रदान करता है। देश के अन्य नेताओं ने भी योग दिवस के कार्यक्रमों में अलग-अलग जगह भाग लिया। इस वर्ष योग दिवस का विषय है जलवायु क्रिया यानी क्लाइमेट एक्शन। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, हमारे विरोधी ये समझ ही गए होंगे, प्रधानमंत्री सिर्फ एक पार्टी से वास्ता नहीं रखते, उनका वास्ता सभी से है। और इस बात को यूनाइटेड नेशंस ने इक्कीस जून को International Yog Divas के तौर पर मान्यता देकर सिद्ध कर दिया है। त्रिवेंद्रम जनरल सेक्रेटरी राम माधव ने भी कहा, योग एक ऐसी कारगर विधि है जो आपको खुद पर काबू करना सिखाती है। योग दिवस पर योग का अभ्यास एम्बेसी ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स में भी किया गया, जिससे ये साबित होता है कि योग को विश्व भर में मान्यता मिल रही है।
उपाध्यक्ष वेंकैया नायडू ने कहा, हमें प्रकृति के अत्यधिक दोहन और उससे अत्यधिक नुकसान पहुंचाने से बचने की आवश्यकता है। स्थिरता हमारा नया मंत्र होना चाहिए और संतुलन स्थिरता की जड़ है और सभी क्षेत्रों में संतुलन करने की शुरुआत शारीरिक संतुलन से शुरू होती है और योग से अच्छा भला शारीरिक संतुलन कहाँ हो पाएगा।